हलो गुर्मॉर्णिंग स्टुडेंट्स मैं हूँ रभिकमार सक्सेन आपका अपना प्यारे चैनल नंबर वन क्लासेस में आपका स्वागत है आज हम आपके लिए लेकर आए हैं पार्सिल फ्रेक्शन का MCQ जिस प्रकार से लास्ट वीडियो में हमने आपसे प्रोमिस किया था कि बेसिक मैथेमेटिक्स में हर एक टॉपिक पर आपको MCQ देंगे तो हम और सुजीद सरमिलकर लगतार हम आपको हर एक टॉपिक पर MCQ देने के लिए कोर्सिस करते आ रहे हैं तो आज का जो टॉपिक है पार्सिल फ्रेक्शन के उपर सारा कोर्शन को करें अगर आप डिपलोमा कर रहे हैं SBT बिहार से तो आपको जो है बेसिक मैथेमेटिक्स में जब एक्जाम देने जाएगा तो पहला कोर्शन अर्था जो बेसिक मैथेमेटिक्स का पहला कोर्शन होगा वो पार्सियल फ्रेक्शन से शुरू होगा और पहला कोर्शन आपने सही टिक किया तो आपके अनर्ज में जो है एक जोस आता है एक एनर्जी आता है कि हाँ जो है यह कोशन जो है बहुत ही असान है इसलिए शुरुवात का पहला कोशन जो है बहुत इंपोर्टेंट रखता है आपके लिए भी और जो कोपी चेक करता है उसको भी जो है बहुत इंप कर देखते हैं क्या बार-बार पूछता है सारे कोर्षन को हम देखते हैं को में पूरा घृपली जाते हैं तब आप को गरांटी देखर बोलते हैं कि आपको अभेंट स्मूछन कुंद्ल पूछनगद दीजिए आप 2 रोबे एक नमबर दिलाने के लिए कोर्सिट करेंगे तो देख़ी हम सोलूशन करने जा रहा है तो सबसे पहले ध्यान दीजाँ यहां पर रोर डी मिनेतर को मासंथ करेंगे हैप क्या है कि आस्माट तरीका से कोजन को से द्रीकार तरीका करेंगे छी स denial-1-3 यानि कि आप जो है तो यहां पर उलटा लिग दिया है तो बराबर होगा, क्योंकि multiply किजिए उस तो इसको जो है बराबर होगा लेकिन अभी जो है हमको tension है कहां तो numerator का tension है तो numerator को हम check करेंगे numerator हमको कितना लाना है वन लाना है तो पहला option को देखेंगे option number a तो option number one का जगर हम अगर LCM लेंगे तो x-2 आ जाएगा नीचे में और x-3 आ जाएगा ठीक है अब इसको यह यहां चला जाता है यानि कि x-3 हो जाएगा बीच में minus का sign है तो minus हो जाएगा x-2 यानि कि minus x हो जाएगा और minus minus plus हो जाएगा ठीक है यानि कि यह minus minus cancel हो जाएगा तो minus 3 plus 2 है तो यानि कि minus 1 आ जाएगा उपर में तो minus 1 तो हमको लाना नहीं है उपर में क्या लाना है one लाना है यानि कि a जो है आपका गलत option है b में चलेंगे b को check किजिए तो b का denominator क्या होगा तो x-3 होगा ठीक है उसके बाद x-2 होगा तो x-2 होगा अब जो है यह यहाँ पर आएगा यानि कि x-2 बीच में minus का sign है minus तो minus x हो जाएगा plus 3 हो जाएगा यह है minus x हो जाएगा minus minus plus हो जाएगा plus 3 हो जाएगा यहाँ से x-x cancel हो जाएगा 3 में से 2 जाएगा तो 1 हो जाएगा तो 1 divided by x-3 और x-2 ठीक है तो यही तो आपका option है यही तो आपका question दिया था इसी question जो है आपका answer है यानि कि आपका बी number जो है सही है बी number किया है correct answer है एक और question लेंगे इसी टाइप का पहले आप लिख लिजे इसको कि चलिए next question next question भी same type का है same type का question जो है repeat किया है 2018 का odd में पिछला question 2018 का event था यह odd का question है question कुछ रहा है the partial fraction of one by x-plus 2 x-plus 3 का क्या होगा ठीक है तो question को देखे सबसे पहले तो आपका denominator denominator के बात करेंगे तो x-plus 3 दोनो जो है plus में है तो यहां पर जो है दोनो प्लस में होना चाहिए ठीक है तो दोनो जो है नीचे में क्या होगा plus में होगा ठीक है यह तो बात याद रखेगा यानी कि आपका smart work करना पहला option तो होगा ही नहीं होगा कियों कि दोनो जो है plus में है 1 x-plus 2 x-plus 3 है यानी की पहला option तो होगा नहीं कि यहाँ पर minus दिया है पहला option जो है rejected, दूसरा option को देखेंगे, दूसरा और तीसरा, अब रहा जो है, दूसरा और थीसरा, था, B और C में जो है, कोई एक हो सकता है, यक ये भी दोनों नहीं होगा, तो तीसरा option, last option में जाएंगा, था, D में जाएंगे, तो अभी जो है B और C को चेक करेंगे, तो D लूमिनेटर तो ठीक है the new leader ठीक है अभी जह है नूमिनेटर को चेकक करते हैं तो ीजर्ण जो है एल सियम लेंगो तो क्या होगा एक्स प्लस 2 हो जाएगा और एक्स प्लस 3 होगा और कि नहीं होगा इसका जोRes लेंगे तो यह और X plus 3 यानि कि option number B जो है आपका सही है option number B जो है आपका correct अंसर है next question देते हैं same pattern का question है अगला question जो है हम change करेंगे ठीक है तो question क्या कहता है the partial fraction of 1 divided by x into x-1 इसका partial fraction क्या होगा तो denominator भी क्या है x और x-1 तो इसमें भी x-1 है x-1 है x-1 है x-1 है x-1 है ठीक है यानि कि तीनों option जो है आपको check करना ही पड़ेगा ठीक है पहला बात तो आपको check करना पड़ेगा अब हम बारी बारी से check करते एक को check करते हैं तो denominator जब multiply करेंगे तो नीचे तो वही आगा तो हमको denominator का tension नहीं है किसका tension है केबल जो है numerator का tension है तो numerator को check किजिए numerator को जब check किजिएगा तो यह जो है यहां जाएगा यानि कि x-1 होगा ठीक है यह जो है यहां पर जाल जागा सेम आएगा अभी हम numerator को check करेंगा तो यहां x हो जाएगा x हो जाएगा बीच में plus का sign है plus दे दिजिए उसके बाद x-1 होगा तो x-1 तो यहां से क्या होगा 2x हो जाएगा यह तो आपका बनता ही नहीं है 2x-1 तो है नहीं यानि कि b जो है आपका गलत है c में check किजिए c को check करते हैं c को check करेंगे तो आपका numerator और denominator दोनों को check कर लेते हैं तो denominator तो वही होगा अथाथ x-1 होगा इन्टू x होगा ठीक है अब दियान दिजे इसको जो है यहां पर करेंगे ठीक है उसके बाद यह minus sign होगा तो minus x हो जाएगा प्लस में 1 हो जाएगा होगा कि नहीं होगा यह जो है है यह होगा correct answer होगा ध्यान दीजे इसी टाइप का question जो है आपको बार बार पुछता है अब एक टाइप का question आपको कहां से पुछेगा वह हम आपको बता रहें उसके बाद जो है आपको पूरा partial fraction का mcq खतम हो जाएगा जिले second type का question पुछता आपका definition से पुछेगा यानि कि जो आपका definition है definition में से कुछ भी उठा का पूछ सकता है तो आपको definition जो है याद होना चाहिए जैसे जब नॉर्मल पूछेगा कोई hard definition नहीं पूछेगा जैसे question क्या है देखिए if the degree of numerator is less than the degree of denominator then the fraction is called the degree of numerator जो है less than the degree of denominator से तो इसको हम लोग कौन सा fraction बोलते हैं तो proper fraction बोलते हैं definition आपको याद होना चाहिए तो यहाँ पर जो है आपको option क्या हो जागा तो यह नंबर जो है प्रोपर fraction जो है सही नहीं आगया तो यह question हम देते हैं आप यूसका comment किजीए होतर है 2016 का जो है और है इसको जो है आपको comment करके करना है कि answer क्या हो ठीक है आप हमें comment की जिए comment में जो है आपको जो है 일 Ben or Just a bar होगा और 비 होगा सी होगा डी होगा कौन सा option होगा चाहीं है आप हमें कमेंट कीजे ठिक है तो यह वीडियो लेक्च help कैसे अगर को अच्छा लगा तो iron मिलता रहें तब तक कि यहाँ भीदा लेते हैं धन्यवाद